नमस्कार दोस्तों, मैं अमित आप सभी लोगों का एक बार फिर से एक नए वीडियो में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो में हम लोग जीके के अति महत्वपूर्ण प्रश्नों को यहां पर सॉल्व करने वाले हैं, जो कि आपके एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये क्वेश्चन सारे के सारे बहुत ही सेलेक्टेड क्वेश्चंस हैं, जो कि एग्जाम में बार बार पूछे गए हैं। उन्हीं क्वेश्चंस का ये प्रैक्टिस सेट है। आप लोग इस प्रैक्टिस सेट को लगाइए और अपने ज्ञान में कुछ बढ़ोतरी कीजिए, ठीक है। आ, ये जो क्वेश्चंस हैं किसी न किसी एग्जाम में ज़रूर पूछे गए हैं। ऐसे क्वेश्चंस हर एक एग्जाम में एक दो क्वेश्चन ज़रूर मिल जाते हैं यहाँ से। सो इस वीडियो को, इन क्वेश्चंस को, इस प्रैक्टिस सेट को ज़रूर पूरा का पूरा देख लीजिएगा, ओके। और इसका पीडीएफ जो है मैं टेलीग्राम चैनल पे अपलोड कर दूंगा, तो वहाँ पे आप लोग जाकर डाउनलोड कर लीजिएगा, ओके। चलिए शुरू करते हैं आज के इस पहले प्रश्न को। पहला प्रश्न है, बुद्ध को परिनिर्वाण कहाँ प्राप्त हुआ था? बताइए, बुद्ध को परिनिर्वाण कहाँ प्राप्त हुआ था? ऑप्शंस है बोधगया, कुशीनगर, राजगृह, वैशाली। इनमें से कौन सा ऑप्शन सही है दोस्तों, आपको बताना है। कमेंट करके जरूर बताइएगा अगर आपको पता हो तो, ठीक है। तो बुद्ध को परिनिर्वाण कहाँ प्राप्त हुआ था, ये इन चारों ऑप्शंस में से कौन सा ऑप्शन सही है दोस्तों? तो इसका ऑप्शन नंबर वन जो है, या सॉरी बी जो है वो करेक्ट है, कुशीनगर, ठीक है। कुशीनगर यहाँ पे करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न है, बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था? बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था? ये देखिए बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। आ, ये जो है UPSSC, UPSSC, UP triple SC कह सकते हैं, ठीक है। और विधान भवन रक्षक एवं वन रक्षक परीक्षा 2016 में ये पूछा गया था, ठीक है। इसके अलावा भी बहुत जगह पूछा गया है। ये अगर इस क्वेश्चन के बारे में हम लिखने लग जाएं कि कौन-कौन से एग्जाम में कौन-कौन से सन में पूछा गया है, तो एक पेज पूरा भर सकता है, ठीक है। तो आप लोग इस, इस प्रश्न को बिल्कुल हल्के मत लीजिएगा, ठीक है, कहीं पर भी पूछा जा सकता है। तो बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था? तो सारनाथ में दिया था। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट है, ठीक है। अगला प्रश्न है, बुद्ध कौशाम्बी किसके राज्यकाल में आए थे? ठीक है, बुद्ध जो है कौशाम्बी में किसके राज्यकाल में आए थे? वहाँ पे उस समय किसका शासन था? सातनिक का, उदयन का, बोधि का या निचच्छू का? ठीक है, इसका सही आंसर क्या है? देखिए ये भी कई बार एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर है वो है उदयन, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी जो है यहाँ पर करेक्ट है, ठीक है। उदयन के काल में, ये उदयन के राज्य काल में बुद्ध जो है कौशाम्बी में आए थे, ओके। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला भी बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, वो है बावन नंबर, ठीक है, 52 number question, UP triple S C चकबंदी लेखबा लेखपाल परीक्षा 2015 में ये पूछा गया था, ठीक है। किसके बारे में पूछा गया था? तो नागार्जुन के बारे में पूछा गया था, नागार्जुन कौन थे, ठीक है। तो नागार्जुन कौन थे? यहाँ पे ऑप्शन से एक जैन भिक्षु, एक बौद्ध दार्शनिक, एक यूनानी शासक, एक वैदिक ऋषि, ठीक है। सही आंसर क्या है? तो इसका आंसर नंबर बी जो है बिल्कुल करेक्ट है, एक बौद्ध भिक्षु थे, ठीक है, सॉरी एक बौद्ध दार्शनिक थे, भिक्षु नहीं, एक बौद्ध दार्शनिक थे ये कौन? नागार्जुन। ओके, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है 53 नंबर क्वेश्चन, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। बुद्ध के जीवन की किस घटना को महानिस महाभिनिष्क्रमण कहा जाता है या फिर महाभिनिष्क्रमण के रूप में जाना जाता है? उनका महापरिनिर्वाण, उनका जन्म, उनका गृह त्याग, उनका प्रबोधन, किसको कहा जाता है? महानि महाभिनिष्क्रमण, ठीक है। ऑप्शंस हैं उनका महापरिनिर्वाण, उनका जन्म, उनका गृह त्याग, उनका प्रबोधन, ठीक है। तो इसका सही आंसर क्या है? तो उनके गृह त्याग को आ, क्या कहा जाता है? महाभिनिष्क्रमण कहा जाता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी जो है यहाँ पे करेक्ट है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था, ठीक है, या बुद्ध का जन्म हुआ था कहाँ पर हुआ था? यहाँ पे चार ऑप्शन दिए हैं, वैशाली, लुम्बिनी, कपिलवस्तु, पाटलिपुत्र। सही आंसर क्या है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, लुम्बिनी में हुआ था, ठीक है। कहाँ पर हुआ था? लुम्बिनी के अंदर हुआ था। Option number sorry question number five fifty five है, महात्मा बुद्ध का महापरिनिर्वाण किसके गणतंत्र में हुआ था? मल्लों के, लिच्छवियों के, शाक्यों के, पालों के। किसके किसके गणतंत्र में हुआ था? यहाँ पर जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, मल्लों के गणतंत्र में इनका महापरिनिर्वाण हुआ था, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है 56 नंबर क्वेश्चन, यह है गौतम बुद्ध द्वारा अपने धर्म में दीक्षित किया जाने वाला अंतिम व्यक्ति निम्नलिखित में से कौन था? ऑप्शन ए आनंद, सारिपुत्र, गुग मुगलान और सुभद्र। इसका सही आंसर क्या है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी सुभद्र, अंतिम व्यक्ति थे गौतम बुद्ध द्वारा दीक्षित किए जाने वाले, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, बुद्ध ने सर्वाधिक उपदेश दिए थे। बुद्ध ने सर्वाधिक उपदेश कहाँ पर दिए थे? वैशाली में, श्रावस्ती में, राजगृह में, कौशाम्बी में। इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। चलिए इसका सही आंसर क्या है? तो इसका सही आंसर है श्रावस्ती। श्रावस्ती में सबसे अधिक इन्होंने क्या दिया था? उपदेश दिया था, ठीक है। अगला प्रश्न, गौतम बुद्ध ने खाली स्थान दिया हुआ है, धम्म चक्र प्रवर्तन सूत्र यानी कि धर्म चक्र प्रवर्तन सूत्र का उपदेश दिया, कहाँ पर दिया? कपिल वस्तु में दिया या लुम्बिनी में दिया या बोध गया में दिया या सारनाथ में दिया? सबसे अधिक कहाँ पर दिया है बताइए। इसका सही आंसर क्या है?
फटाफट करके आप लोग कमेंट भी करिएगा। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, सारनाथ में दिया है। ठीक है, कहाँ पर दिया? सारनाथ के अंदर ये उपदेश इन्होंने दिया। ठीक है, 59 नंबर क्वेश्चन, बुद्ध की मृत्यु के पश्चात प्रथम बौद्ध संगीति की अध्यक्षता की गई, किसके द्वारा की गई? महाकश्यप के द्वारा या धर्मसेन या अजातशत्रु द्वारा या नागसेन के द्वारा। ठीक है, राइट आंसर है महाकश्यप के द्वारा किया गया था। ठीक है, किसके द्वारा? महाकश्यप के द्वारा। बुद्ध की मृत्यु के पश्चात प्रथम बौद्ध संगीति की अध्यक्षता किसके द्वारा की गई थी? महाकश्यप के द्वारा की गई थी। ऑप्शन नंबर क्वेश्चन नंबर सिक्सटी जो है वो है भगवान बुद्ध के महापरिनिर्वाण के बाद पहली बौद्ध संगीति हुई थी, कहाँ पर हुई थी? राजगृह, गया या पाटलिपुत्र में या वैशाली में। तो इसका सही आंसर क्या है? इसका सही आंसर आप लोग अगर पता है तो कमेंट करिएगा, कमेंट जरूर करिएगा अगर आपको आता है तो। ठीक है, इसका राइट आंसर है राजगृह में या राजगीर भी इनको कहा जाता है। ठीक है, इस जो जगह का नाम है क्या कहा जाता है? राजगृह या राजगीर। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, कश्मीर में कनिष्क के शासनकाल में जो बौद्ध संगीति आयोजित हुई थी उसकी अध्यक्षता निम्नलिखित में से किसने की थी? कश्मीर में कनिष्क के शासनकाल में जो बौद्ध संगीति आयोजित हुई थी आ, वो उसकी अध्यक्षता निम्नलिखित में से किसने की थी? पार्श्व ने, नागार्जुन ने, शूद्रक ने या वसुमित्र ने? किसने की थी बताइए, कमेंट करिएगा फटाफट करके, कमेंट करके मुझे बताइएगा। चलिए इसका सही आंसर है वसुमित्र। राइट आंसर क्या है? वसुमित्र यहाँ पर राइट आंसर है। बुद्ध के उपदेश किसके किससे संबंधित है बताइए? बुद्ध के उपदेश किससे संबंधित है इनमें से? आत्मा संबंधी विवाद, ब्रह्मचर्य, धार्मिक कर्मकांड या आचरण की शुद्धता एवं पवित्रता से। ठीक है, राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, आचरण की शुद्धता एवं पवित्रता से संबंधित है। अगला प्रश्न, त्रिपिटक क्या है बताइए? त्रिपिटक क्या है? गांधी जी के तीन बंदर या ब्रह्मा विष्णु महेश या महावीर के तीनों नगीने या बुद्ध के उपदेशों का संग्रह। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, बुद्ध के उपदेशों का संग्रह। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, क्षणिकवाद का प्रतिपादन किसने किया? क्षणिकवाद का प्रतिपादन किसने किया था? Option number A Buddha, Jain, Charvaka, Nyaya. तो इसका सही आंसर है क्षणिकवाद का जो प्रतिपादन किया था ऑप्शन नंबर ए बुद्ध ने किया था। ठीक है, यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, 65 नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस बौद्ध ग्रंथ में संघ जीवन के नियम प्राप्त होते हैं बताइए? दीर्घ निकाय, विनय पिटक, अधिधम्म पिटक और विभाषा शास्त्र। सही आंसर क्या है? यूपीएससी 1996 में पूछा गया था ये, तो ये इसका राइट आंसर है विनय पिटक। ठीक है, विनय पिटक में। ओके, अगला प्रश्न, बौद्ध धर्म में त्रिरत्न का क्या अभिप्राय है बताइए? बौद्ध धर्म में त्रिरत्न का क्या अभिप्राय है? त्रिपिटक, बुद्ध धम्म संघ या शील समाधि संघ या सत्य सत्य, सत्य अहिंसा और करुणा। सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, बुद्ध धम्म और संघ। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। जैन धर्म के संस्थापक हैं कौन है? जैन धर्म के संस्थापक, राइट आंसर है ऋषभदेव। ठीक है, सबसे पहले इन्होंने ही जैन धर्म का स्थापना किया था, ऋषभदेव ने किया था। अगला प्रश्न है, जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर कौन थे? कौन थे? Option number A Parshvanath, Rishabhdev, Mahavir, Chetak. तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी जो है बिल्कुल करेक्ट है, ऋषभदेव, इन्होंने ही स्थापना किया था तो प्रथम तीर्थंकर भी यही होंगे। ओके, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। जैन तीर्थंकर पार्श्वनाथ निम्नलिखित स्थानों में से मुख्यतः किससे संबंधित थे? बताइए। वाराणसी, कौशाम्बी, गिरिब्रज और चंपा। इसका सही आंसर क्या है बताइए। तो ये कहाँ गया? क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन था ना? हाँ, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन बताइए। जैन तीर्थंकर पार्श्वनाथ निम्नलिखित स्थानों में से मुख्यतः किससे संबंधित थे? ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, वाराणसी से संबंधित थे। ओके, अगला प्रश्न सेवेंटी नंबर, महावीर स्वामी का जन्म कहाँ हुआ था? कुंडग्राम में, पाटलिपुत्र में, मगध में या वैशाली में? सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, कुंडग्राम में हुआ था। ओके, कुंडग्राम में इनका जन्म हुआ था। मृत्यु कहाँ हुई थी? पावापुरी में हुई थी। ओके, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, महावीर जैन की मृत्यु निम्नलिखित में से किस नगर में हुआ था? राजगीर, सांची, पावापुरी, समस्तीपुर। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, अभी मैंने आपको बता दिया था, पावापुरी में हुई थी। ठीक है, अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सी प्रणाली भारत में ब्रिटिश शासन के दौरान भूमि राजस्व प्रणाली से संबंधित नहीं थी? तो भूमि राजस्व प्रणाली से संबंधित जो प्रणालियाँ थी वो कौन कौन सी थी उस समय? जमींदारी प्रथा थी, माल महालवाड़ी थी, रैयतवाड़ी थी, एक दस्तक नहीं थी। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, दस्तक। ओके, चलिए अगला प्रश्न 73 नंबर क्वेश्चन, जैन तीर्थंकरों के क्रम में अंतिम कौन था? पार्श्वनाथ, ऋषभदेव, महावीर और मणिसुब्रत। देखिए पार्श्वनाथ तो पहले नंबर पे थे, ठीक, सॉरी ऋषभदेव पहले नंबर पे थे, ठीक है, और अंतिम अंतिम नंबर पे कौन थे? Mahavir Swami. Option number C यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। जैन तीर्थंकरों के क्रम में अंतिम कौन थे? तो महावीर स्वामी थे। ओके, अगला प्रश्न देखते हैं, जैन धर्म में पूर्ण ज्ञान के लिए क्या शब्द है? जिन, रत्न, कैवल्य और निर्वाण। तो जैन धर्म में पूर्ण ज्ञान के लिए कैवल्य शब्द का उपयोग किया जाता है। ठीक है, कैवल्य यानी कि पूर्ण ज्ञान। ओके, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, 75 नंबर क्वेश्चन है, महावीर स्वामी को किस नदी के तट पर ज्ञानोदय प्राप्त हुआ था? स्वर्णसिक्ता, पलासिनी, गंगा, ऋजुपालिका। कौन सा आंसर यहाँ पे सही होगा? आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, यूपीआरओ, यूपीएआरओ 2017 में पूछा गया था। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, ऋजुपालिका, ऋजुपालिका नदी के तट पर। ओके, अगला प्रश्न, त्रिरत्न सिद्धांत सम्यक धारण, सम्यक चरित्र, सम्यक ज्ञान जिस धर्म सॉरी किस धर्म की महिमा है?
ठीक है, जिस धर्म की महिमा है वह क्या है, कौन सा धर्म है? त्रियक सिद्धांत, सम्यक धारण, सम्यक चरित्र, सम्यक ज्ञान। ठीक है, तो option number A, option number A बौद्ध धर्म है, ईसाई धर्म है, जैन धर्म है। ठीक है, तो क्या होगा इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी बौद्ध धर्म। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट आंसर है। चलिए आज का ये वीडियो जो है यहीं पे समाप्त होता है। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो पसंद आई होगी और ये सारे के सारे क्वेश्चन आप लोग अच्छे से तैयार करेंगे। ठीक है, और इस वीडियो को शेयर कर देंगे और अभी तक चैनल पर सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर देंगे। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।